पूरा देश कह रहा है कि इस सरकार का तीसरा कारकाल होगा और दमदार लेकिन साथियों इंडी गडबंदन वाले देश से भाजपा एंडिये की स्थीर सरकार हटाना चाहते हैं और इनके पास सरकार चलाने का क्या फॉर्मूला है इनका फॉर्मूला है पाँच सार में पाँच पार्टियों के पाँच पियम बनाएंगे यानि हर साल एक नया पियम ये चाहते हैं कि भानुमती का कुनबा जोड़ने वालों को लूट का बराबर मौका मिले मैं जड़ा आपसे पूछना चाहता हूं क्या आपको पाँच साल में पाँच पियम मनजूर है क्या ये पाँच पियम देश को चला सकते हैं क्या देश को बरबाद करेंगे करेंगे साथियों एक बार किसी एक छोटे व्यापारी को अपने हाँ काम करने के लिए एक सहायक की जरूरत थी है तो उसने अपने हाँ पाँच पड़ोस वालों को कहा कि भाई 22-25 साल का कोई नौजवान मुझे मिल जाए तो मेरे कारोबार में जरा मदद हो जाए और मैं उसको ठीक तनखा भी देदूँगा तो किसी को पता चला वो पहुंच गए कि हाँ 24 साल का कि आपका जो क्राइटेरिया है वो मैं फूरा कर दूँगा तो उनों का ठीक है आपके बेटे को लेकर आईए तो उसने क्या किया 12-12 साल के दो बच्चों को लेकर क्या आगया बोले 12-12 वाले दो है 24 हो गए रख लीजिए कोई रखेगा क्या एक एरे 5 साल के लिए 5 पीम रख लो साथियों इंडी गडबंदन में वही लोग है झाल झाल